भारत में आगामी 16 जनवरी से कोरोना वायरस के लिए टीकाकरण शुरू हो जाएगा। केंद्र सरकार की ओर से दी गई जानकारी में कहा गया है कि वैक्सीनेशन के लिए हेल्थ केयर और फ्रंटलाइन वर्कर्स को प्राथमिकता दी जाएगी। देश में लगभग तीन करोड़ हेल्थ केयर और फ्रंटलाइन वर्कर्स के होने का अनुमान लगाया गया है। इसके बाद 50 साल से ऊपर के लोगों को प्राथमिकता दी जाएगी। वहीं अन्य बीमारियों से जूझ रहे 50 साल से कम उम्र के लोगों को भी टीका दिया जाएगा। प्रधानमंत्री ने कोविड-19 टीकाकरण के लिए राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों की तैयारियों के साथ-साथ देश में कोरोना की स्थिति की समीक्षा की। वहीं प्रधानमंत्री 11 जनवरी को सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कोरोना टीकाकरण की तैयारियों को लेकर चर्चा करने जा रहे हैं।